नमस्कार दोस्तों मैं राकेज भिलमार आपके चायना जै भारत लेटस इन्पो में आपका सौगत करता हूँ कॉर्नेलिया सोरब जी एक भारतिय मैला थी जो बॉंबई विश्य उद्धाले से पहली मैला स्तानक थी ओक्सपोर्ड उनिविस्टि में कानून का अध्यान करने वाली पहली भारतिय मैला थी भारत में पहली मैला वक्किल थी भारत और ब्रिटन में कानून का अभ्यास करने वाली पहली भारतिय मैला थी 2012 में लंदन के लिंकन इन में उनकी प्रतिमा का अनावरन किया गया था वे एक समाज सुधारक तता लेखी का भी थी 15 नोएंबर 1866 को नाशिक में जल्मी कॉर्णोलिया सोरोब जी 1822 में नागरिक कानून की पड़ाई करने के लिए विदेश गई और 1894 में भारत तोटी उस समाज में महिलाओ मुकर नहीं थी और नहीं महिलाओ को वकालत करने का अधिकार था पर कॉर्णेलिया तो एक जुनून का ही नाम था अपनी प्रतिवाग की बड़ाद लोद उन्होंने महिलाओ के को कानूनी परामस देना अरम किया और महिलाओ के लिए वकालत का पेशा खोलने की मांग उठाई अन्तता 1907 के बाद कारनेलिया को बंगाल भियार, उरिस्सा और आसम की अधालोतों में सायक महिलाओ वकिल का पद दिया गया एक लंबी जदो जद के बाद 1924 में महिलाओ को वकालत से रोखने वाला कानून को शितिल कर उनके लिए भी ये पेशा खोल दिया गया 1929 में कारनोलिया सोरप जी हाइकोट की वरिष्ट वकिल के तोर पर सेवा नुरुत तो हुई उसके बाद महिलाओ में इतनी जागुरुदी आ चुकी थी कि वे वकालत को एक पेशे के तोर पर आपनागर अपनी आवाज मुकर करना ही लगे थी यदपी 1924 में कारनोलिया सोरप जी का धियान पास हो गया जब वे लंडन बें थी पर आज भी उनका नाम मुकालर जैसर जटिल और प्रसेश्टिस पेशों में से महिलाओ के लिए इस बुनिया थे तो दोस्तों आगर में ये वेरा वीडियो आपको आच्छा लगा होगा तो लाइक बटन पो जरूप प्रेस किजिए तो चलो मिलते दोस्तों मेरे आगले वीडियो में जै भारत